नमस्कार मित्रों, सुप्रभात। मैं बादल वर्मा स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel ias point पर। दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, हम लोगों ने अपनी कक्षा नौ की NCERT को कम्प्लीटली कवर कर लिया है और आज से हम अपनी कक्षा दस की NCERT की सीरीज़ को स्टार्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी कक्षा नौ की सीरीज़ को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप वो सीरीज़ देख लीजिए, क्योंकि अगर आपने उस सीरीज़ को नहीं देखा तो कक्षा दस की NCERT से आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। ये आपको मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ। तो प्लीज़ आप लोग जो है कक्षा नौ की NCERT की टोटली सीरीज़ जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया गया है, आप सभी लोग जाकर वहाँ पर वो वीडियोस देख सकते हैं, जिससे कि आपका कोई भी डाउट ना रहे और आपको ईजिली जो मैं NCERT कक्षा दस के बारे में आपको बताऊंगा तो आपको डायरेक्टली वो जो आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हमारी कक्षा नौ की हम आ, ने जो NCERT को कवर किया है हिस्ट्री को, तो उसमें हम लोगों ने क्या-क्या डिस्कस किया था। ठीक है, पहले तो हम लोग यही बात करेंगे और उसी के चलते फिर हम लोग कक्षा दस की NCERT में क्या-क्या डिस्कस करेंगे और क्यों करेंगे और ये कहाँ पर काम आने वाले हैं। ठीक है, तो ये सभी जो डाउट्स हैं आप लोगों को रहते हैं, I know. तो पहले हम देख लेते हैं कि कक्षा नौ की NCERT में हम लोगों ने क्या-क्या कवर किया था। तो आप सभी लोगों को याद होगा कि हम लोगों ने पहला चैप्टर किया था फ्रांसीसी क्रांति में, और फिर दूसरा चैप्टर हुआ था हम लोगों का यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति के बारे में, और तीसरा चैप्टर जो है वो हुआ था नाज़ीवाद और हिटलर के उदय के बारे में। फिर हम लोगों ने अपना फोर्थ चैप्टर जो है वो कवर किया था वन्य समाज एवं उपनिवेशवाद के बारे में। फिफ्थ चैप्टर था हमारा आधुनिक विश्व में चरवाहों के बारे में, और सिक्स्थ चैप्टर था किसान और काश्तकार के बारे में। फिर उससे हमारा सेवन्थ चैप्टर था इतिहास और खेल, यानी कि क्रिकेट की कहानी के बारे में हमने पूरा डिस्कस किया था कि क्रिकेट का जो विकास है वो किस तरीके से हुआ। ठीक है, फिर हम लोगों ने चैप्टर डिस्कस किया था अपना एट्थ चैप्टर कि पहनावे का सामाजिक इतिहास क्या है। तो ये सभी जो चैप्टर्स हैं हम लोगों ने अपनी कक्षा नौ की NCERT की सीरीज़ में डिस्कस किए थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट थे केवल मेंस की परीक्षा के लिए। तो मैं आप लोगों को ये पहले क्लियर कर देता हूँ, जो हम लोगों ने विश्व इतिहास के बारे में डिस्कस किया है तो UPSC के प्रीलिम्स एग्जामिनेशंस में उसका कोई भी सिलेबस नहीं है, कोई भी इसका लेना देना नहीं है। बट UPSC एस्पिरेंट्स होने के नाते आप लोगों का दायित्व बनता है कि हर एक चीज़ को आप पहले से ही कवर करके चलें, चाहे आपसे वो पूछी जाए या ना, ना पूछी जाए, बट आप लोगों को हर एक पॉइंट जो है वो क्लियर होने चाहिए। ठीक है, तो मैं तो आपको यही सजेशन दूंगा।
और आप सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो बड़ी अच्छी बात है। और कक्षा दस की जो NCERT है ये भी टोटली जो है पूरे विश्व इतिहास पर ही बेस्ड है, इसलिए इसका भी इतना प्रीलियम से कोई लेना देना नहीं है। तो मैं आपको ये क्लियर कर देता हूँ। और इसका जितना भी पोर्शन पूछा जाएगा हम लोगों के मेंस की परीक्षा से पूछा जाएगा, यानी कि UPSC की जो मेंस परीक्षा होगी तो जितना इसमें पूछा जाएगा वो UPSC मेंस की परीक्षा के लिए पूछा जाएगा। तो ये तो सिंपल सी बात हो गई कि जो आप लोगों को पढ़ाया जाएगा वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा और फैक्ट्स के साथ होगा। तो UPSC में आप लोगों को मैं बता दूं, मेंस के लिए फिर से मैं बता देता हूं, वैसे मैंने अपनी NCERT की जब हमने सीरीज़ कवर की है तो मैंने काफ़ी ज़्यादा टिप्स आपको बताई है और जो हंड्रेड परसेंट काम करेगी। तो फिर से मैं बता देता हूँ एक दो टिप्स। देखिए, UPSC आप लोगों से किसी टॉपिक के बारे में एक इतनी ऑथेंटिक नॉलेज चाहता है जिससे कि उसको जो आपसे पूछा गया है कि आप उसका एक सरल तरीके से आंसर दे सको और एक अच्छा आंसर दे सको। ठीक है, पहले तो आप ये चीज़ क्लियर कर लो, क्योंकि आप लोगों को जब कोई एक क्वेश्चन दिया जाता है तो उसके सामने एक वर्ड लिमिट दी जाती है, सौ वर्ड्स, डेढ़ सौ वर्ड या दो सौ वर्ड या ढाई सौ वर्ड्स। ठीक है, ढाई सौ वर्ड्स काफ़ी ज़्यादा मैक्सिमम हो जाते हैं, बट मिनिमम मिनिमम जो वर्ड्स पूछे जाते हैं वो वन फिफ्टी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो वन फिफ्टी जब आपसे वर्ड्स किसी के बारे में, किसी क्वेश्चन के बारे में पूछे गए तो अब आपको क्या डिस्क्राइब या क्या एक्सप्लेन करना है, तो जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है तो आपको ओनली वो फैक्ट के बारे में बताना है उसके। ठीक है, ना कि आप उसकी थ्योरी लिखने वहाँ पर बैठ जाओ। ठीक है, अगर आप वहाँ पर थ्योरी लिखेंगे तो आपको इतने ज़्यादा मार्क्स वहाँ पर नहीं मिलने वाले। ठीक है, तो इसीलिए आप लोग इस तरीके से अपनी प्रैक्टिस कीजिए कि किसी भी टॉपिक के ऊपर आप फैक्ट्स के साथ लिख सकें। और अगर किसी भी चीज़ का करंट अफेयर से कोई रिलेशन है, जैसे इंटरनेशनल रिलेशन टोटली आपका करंट अफेयर से बेस्ड है और हिस्ट्री भी है, ठीक है, तो आप लोगों को पूरा का पूरा जो वो है आप उससे हिस्ट्री भी एक तरीके से इंटरकनेक्ट कर सकते हैं और उससे करंट अफेयर भी एक तरीके से इंटरकनेक्ट कर सकते हैं। तो आप लोगों की जो कनेक्टिविटी है, कनेक्टिविटी आप लोगों को करना आना चाहिए। तो सबसे पहले टिप्स तो आपकी यही होती है, और अगर आपके पॉइंट्स क्लियर है तो आप डेफिनेटली किसी भी क्वेश्चन का जो आंसर है वो ईजिली कर सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गई टिप्स के बारे में। अब हम बात करते हैं अपनी कक्षा दस की NCERT के सिलेबस के बारे में कि आखिर हम लोग इस बुक में पढ़ेंगे क्या, इसके इंट्रोडक्शन के बारे में हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे विषय सूची, यानी कि ये हमारी कक्षा दस की NCERT का सिलेबस है, जिसमें हमारा खंड एक में घटनाएं और प्रक्रिया है, जिसमें हमारा फर्स्ट चैप्टर जो है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, और दूसरा हमारा चैप्टर जो होने वाला है वो इंडो चाइना में राष्ट्रवादी आंदोलन, और तीसरा चैप्टर जो है वो भारत में राष्ट्रवाद।
फिर हम लोग खंड सेकंड के बारे में बात करेंगे, जीविका, अर्थव्यवस्था एवं समाज। तो इसमें हम बात करेंगे भूमंडलीकृत विश्व का बनना। तो भूमंडलीकृत का मतलब होता है एक तरीके से वैश्वीकरण के बारे में काफ़ी लोग जानते होंगे या भूमंडलीकरण के बारे में भी काफ़ी लोग कुछ जानते होंगे। तो भूमंडलीकरण कहो या वैश्वीकरण कहो, बात बराबर ही है। तो वैश्वीकरण का सीधा सीधा मैं आपको फिर भी मतलब बता देता हूँ कि वैश्वीकरण एक तरीके से अपने देश की सीमाओं में न रहकर दूसरे देश की सीमाओं में व्यापार करने की प्रक्रिया को वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण कहते हैं, ठीक है। तो फिफ्थ चैप्टर के बारे में हम बात करेंगे औद्योगिकरण का युग। फिर सिक्स चैप्टर के बारे में हम करेंगे काम, आराम और जीवन, ये किस तरीके से संभव था, ठीक है। फिर खंड तीन में हम बात करेंगे रोजाना की ज़िंदगी और संस्कृति और राजनीति। तो सेवन्थ चैप्टर जो होगा हमारा वो मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया से संबंधित होगा। और आठवां जो चैप्टर होगा वो उपन्यास, समाज और इतिहास से संबंधित होगा। तो ये है हमारी कक्षा दस की NCERT का सिलेबस, जिसे हम पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे और फैक्ट के साथ इसको हम डिस्कस करेंगे ताकि आपको समझने में कोई भी परेशानी ना हो। तो आज की बस वीडियो में हम लोगों को इतना ही डिस्कस करना था, ठीक है। तो कल से हम लोग अपना जो चैप्टर है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, वो स्टार्ट करेंगे। तो इससे पहले आप लोगों को बताना है कि जो हमारी फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, यानी कि जो फ्रांसीसी रेवोल्यूशन हुआ था, वो क्यों हुआ था और उसके कारण आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताने हैं। तो प्लीज़ आप लोगों को ये फ्रांसीसी रेवोल्यूशन के बारे में ज़रूर बताना है, क्योंकि तभी मैं आपका ये कक्षा दस का जो NCERT का पहला चैप्टर है वो तभी स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ऑथेंटिक नॉलेज से भरा हुआ है तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना न भूलें। और अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले टाइम पर मिल जाए। इसी के साथ हैव ए गुड डे, जय हिंद।